बोडी बिलिंग से रिलेडिड वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी को जरूर दवाए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे और आप मेरी साड़ी वीडियो देखने के लिए मेरे फोटो पे क्लिक करके आप मेरी साड़ी वीडियो देख सकते हैं हेलो गाईज, वेल्टम बैक बंस अगेंड, मेरा नाम है पंगज and you are watching पंगजा फिटनस एजुकेशन आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वेट गेनी और मास गेनी का सबसे सस्ता और आसान तरीका मैं वेट गेन करने के लिए और सर्ज में मसल मास गेन करने के लिए अब मूल इस्प्रे और प्रोटेनेक्स को कैसे यूज करता हूँ, चलो मैं आपको बताता हूँ तो गाइज इसको कब कैसे और किस तरह यूज़ कर सकते हैं मैं ये भी आपको बताऊंगा साथ के साथ तो सबसे पहले मेरे पास ये है एक गिलास पानी नोर्मल पानी है ये अभी अभी ताजा नल से बढ़ा हुआ है कोई बालवा पानी नी है ना घरमे ने ठंडा है नोर्मल पानी है ये ये है मेरे पास सदबोल की बूसी जो मैं रखता हूँ अपने साथ ये आपको किसी भी कैमेश के साथ से मिल जाएगी पेट को साप सुतरा रखने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है ये मैं जरूर यूस करता हूँ इसके साथ प्रोटेनेक्स तो आप जानते ही है 100 ग्राम में 32 ग्राम प्रोटीन और ये है गेनर दकींग ओफ गेनर सबसे सस्ता और सबसे आसान एक किलो मिल जाता है तीन साथ तीन सो तक का जिसमें आपको 100 ग्राम में 22 ग्राम प्रोटीन और 50 ग्राम प्रोटीन मिले गेनिंग के लिए इससे सस्ता और बढ़िया क्या चाहिए आपको चलो मैं यूस करने का तरीका बढ़ाता हूँ आपको सबसे पहले एक खाली बोटल लीजिए इसके अंदर डाल लेजिए आप ये वाटर नौर्मल वाटर ठीक है अब सबसे पहले इसमें से आप इसके बाद निकाल लीजिए आप आदा चमत सदबूल की बूसी सबूल की बूसी हमारे पेट के लिए बहुत बढ़िया है हमारे पेट को खराब नहीं होने देती, दस्त नहीं होने देता और पेट की कमजोरे को भी दूर करता है मतलब बहुत अच्छा ये इसके साथ मैं यूस करता हूँ एक स्कूप यानि की एक चमबच ये है मेरा प्रोटरनेक्स ये है चॉकलेट फिलेवर आप वनीला फिलेवर भी यूस कर सकते है इसके बाद मेरे पास ही है अमुल्क स्प्रे मिल्क पॉडल जिसका मैं लूँगा चार स्कूप तकरीबर पचास से साथ गराम तक का ठीक है प्रोटरनेक्स से आपको टेस्ट मिल जाएगा इसके अंदर विटामिन A, B, C, D सब कुछ मिल जाएगा आपको आईरन, केलशियम, मेगनेशियम, कॉपर सब कुछ, काबोहेटिट, पोटीट, इरजी सब कुछ मिल जाएगा आपको इसके अंदर सोडियम, और सब कुछ इसके अंदर तो इससे डबोल मिलेगा आपको पूटीन, काबोहेटिट, फैट, विटामिन C, A, केलशियम, मेगनेशियम, आईरन, कॉपर, जिंग, सोडियू, पोटीशन, हर चीज मिलेगा आपको इसके अंदर ठीक है हमने इसको अच्छी तर से मिक्स कर लिया मिक्स करने के बाद तो इसनी करना आपको इसके अंदर से फिलप कर लेना है ठीक है, हमने पानी को अबाला नहीं है इसे हम दूद के साथ यूस नहीं कर रहे हैं दूद के साथ इसलिए यूस नहीं कर रहे हैं ताकि ये हमें कंज्यूम करने में काफी आसानी होता है वाडर के साथ आप इसका result चाते हैं या फिर आप इसे पचाना चाते हैं तो आप इसे पाजी के साथ ही यूज कीजिए ठीक है इसके बाद क्या करना है आपको close करके अच्छी तरह से इसे mix कर लीजिए एक minute mix कीजिए और इसके बाद अच्छी तरह से जब यह mix हो जाए बढ़िया तरह से तो इसको पांच minutes के लिए आप छोड़ दीजिए तब तब मैं आपको बताता हूँ इसे कैसे यूज कर सकते हैं आप इसे जिम के अंदर यूज कर सकते हैं जिम के बाद जिम के बाद आप जब अपना regular जो डाइट है आपका body building का जैसे कि आप bread, अंडे जो भी आप खाते हो खाने के बाद आप इसे यूज़ करो तो ज्यादा अच्छा रहेगा जिम के अंदर आप यूज़ कर सकते हो जिम के बाद खाना खाने के बाद डाइट लेने के बाद यूज़ करो और रात में जब आप अच्छी तरह से खाना खा लो तो सोने से पहले आप इसे यूज़ कर सकते हो पांच मिनट छोड़ने के बाद मैं पांच मिनट इसले छोड़ने के लिए बोलता हूँ ताकि अच्छी तरसे मेल्ट हो जाए पिघल जाए, मिल जाए एक दूसर से इसके बाद पांच मिनट बाद फिर इससे अच्छी तरसे शेक करो ये गिलास खोलो खोलो या मत खोलो ये मेरे पाद धकन में वैं वैसे पी जाता हूँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इसका कलर कैसा रहता है तो ये है एकदम इसका कलर मिल्क प्रोटीन का सूपर सेट बताने वाला हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा तब तक के लिए बाई